बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी mutton Paya की recipe, जो कि हम बहुत ही आसानी से इसको तैयार करेंगे और बन के ये बहुत ही मज़ेदार लजीज किस्म के तैयार होंगे। तो चले आए recipe शुरू करते हैं। लेकिन recipe शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना हरगिज़ मत भूलिए। यहाँ पर पाए तैयार करने के लिए सबसे पहले हमने ये बकरे के पाए लेकर उसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद यहाँ पर हमने अपने पॉट पे लिया है हाफ़ कप ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसको हम इसमें हम शामिल कर देंगे प्याज का पेस्ट। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज लेकर उसका पेस्ट तैयार किया है और उसको हमने ऑयल में शामिल करके पहले दो से तीन मिनट तक उसको भून लिया। भूनने के बाद हम इसमें शामिल कर रहे हैं लहसुन अदरक का पेस्ट। यहाँ पर हमने दो टेबल स्पून लहसुन अदरक पेस्ट शामिल करके इसको भी हमने एक से दो मिनट तक भुना। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम सारी भुनाई का काम करेंगे। एक से दो मिनट तक इसको भूनने के बाद अब हम इसमें शामिल कर देंगे अपने पाए। यहाँ पर हमने mutton Paya इसमें शामिल किया और करने के बाद इसको भी 10 से 15 मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको भूनेंगे। यहाँ पर इसको हम लहसुन अदरक पेस्ट में अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जो इसमें स्मेल है वो इसमें रिमूव हो जाए। 10 से 15 मिनट तक भुनाई करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे स्पाइसेस। स्पाइसेस हम इसमें शामिल करेंगे सबसे पहले वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून पिसी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून पिसा धनिया, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। ये तमाम स्पाइस शामिल करके इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे दही। यहाँ पर हमने एक कप के करीब दही लिया है, जिसको अच्छी तरह से हम बीट करके शामिल करेंगे, फेंट के शामिल करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। दही को शामिल करने के बाद, अच्छा दही का प्याला भी हमने खंगाल के पानी भी थोड़ा शामिल किया इसमें। और करने के बाद इसको हम 10 से 15 मिनट तक मज़ीद भूनेंगे, यहाँ तक कि तेल हमारा ऊपर आ जाए। हम पाए की तमाम की तमाम भुनाई जो है वो शुरू में कर लेंगे, बाद में सिर्फ इसमें शोरबा लगाना रह जाएगा। तो हमने 10 से 15 मिनट तक इसको मज़ीद भुना तो इसका ऑयल जो है वो ऊपर आना शुरू हो गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसका ऑयल ऊपर आ गया है और ये पाए की अच्छी तरह से भुनाई हो गई है। यहाँ पर ख्याल रखेंगे भुनाई जो है बहुत अच्छी तरह से हो ताकि इसकी तमाम स्मेल भी रिमूव हो जाए और इसका जायका जो है वो इन्हेंस हो। यहाँ पर हमने इसकी तकरीबन पूरी टोटल जो है वो 25 से 30 मिनट तक इसकी अच्छी तरह से भुनाई की है। और करने के बाद हमने इसमें शामिल कर दिया है 12 गिलास पानी। 12 कप हमने इसमें पानी शामिल किया है। 10 से 12 कप हम इसमें पानी शामिल करेंगे और करने के बाद इसको हम कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर 4 से 5 घंटे तक इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। इसको ऊपर हमने वेट रखा है ताकि हमारे पाए जो हैं जल्दी गल जाएँ। अब 4 घंटे हो गए थे इसको पकते हुए, तो हमने 4 घंटे बाद इसको चेक किया तो हमारे पाए तकरीबन गल ही चुके हैं। इसमें अब हम शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाले का पाउडर। पिसा गरम मसाला हम इसमें शामिल करने के बाद इसको मज़ीद आधे घंटे तक पकाएंगे।
तो इससे हमारे पाए जो है वो बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। अब इसका हम पाए को हम गरम गरम नान के साथ सर्व करेंगे, जो कि बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हुए हैं। तो अगर आपको ये recipe पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।